दोस्तों, आप सबका हार्दिक स्वागत है एक और नॉलेजेबल वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Panvue 40 Tablet के बारे में। इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाले हैं। इसका जो सोल्ट नेम होता है Pantoprazole होता है। Pantoprazole गैस्ट्रो, ये गैस तेजाब इस तरह की कंडीशन को ठीक करने वाली एक दवाई होती है। और ये जो दवाई है प्रोटीन पंप इनहिबिटर होती है। और इसका जो उपयोग है G R D, peptic ulcer और एसिडिटी जैसी कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इस वीडियो में हम जो है बात करेंगे इस टेबलेट के बारे में। तो 40 मिलीग्राम की मात्रा में इसके अंदर Pantoprazole होता है। आपने देखा होगा मार्केट के अंदर pantop 40 के नाम से टेबलेट मिलती है, बस उसी तरह की दवाई है, लेकिन इसको जो है डॉक्टर मोरपेन बनाती है और pantop 40 को जो है अरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स तैयार करती है। चलिए बात कर लेते हैं इस दवाई के के बारे में। तो ये आमतौर पर G R D gastro oesophageal reflux disease जो होती है और पेप्टिक अल्सर के लक्षणों के उपचार में इसका उपयोग किया जाता है। यह आमतौर पर अतिरिक्त पेट के एसिड को कम करके पेट में जलन, एसिडिटी और एसिड रिफ्लेक्स जैसे लक्षणों से यह राहत दिलाती है। एच वन पाइलोरी बैक्टीरिया के संक्रमण के इलाज के लिए भी एंटीबायोटिक दवाओं के साथ में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब ये काम कैसे करता है दोस्तों, तो इसमें Pantoprazole होता है और Pantoprazole जो है आमतौर पर पेट की कोशिकाओं को अवरुद्ध करके काम करता है, जो एसिड उत्पादन करती हैं को उसका जो अंतिम चरण होता है या एक प्रकार अतिरिक्त पेट के एसिड के गठन को कम करके काम करता है। और ये जो है दोस्तों पेप्टिक अल्सर, ये एक ऐसी स्थिति होती है जब पेट, छोटी आंत या भोजन में नली में घाव हो जाता है तो pantop 40 Tablet पेट के एसिड के निर्माण को कम करती है और अल्सर को प्राकृतिक रूप से ठीक करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है।
तो देखिए, आजकल गैस का बनना, खट्टी डकार, बदहजमी, अपचन, इस तरह की कंडीशन जो है ज़्यादातर देखने को मिलती है। हर दूसरा व्यक्ति जो है इन बीमारियों से ग्रसित है। तो ये इस तरह की कंडीशन में जो है Pantoprazole जो सॉल्ट है वो बहुत अच्छा काम करता है। गैस बनने की कंडीशन, गैस बन जाती है, खाना खाने के बाद ब्लोटिंग जैसी कंडीशन है और फूड पाइप में जलन होना, इस तरह की कंडीशन में जो है इसके अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। और गैस, खट्टी डकार, बदहजमी जैसी कंडीशन में तो इसे खाली पेट भी लिया जाता है। खाली पेट के जो आपने कैप्सूल देखे होंगे इसी के नाम से Pantoprazole के नाम से, pantop D S R के नाम से आपको मार्केट में कैप्सूल मिल जाते हैं। तो उसी तरह की टेबलेट होती है, यानी गैस, खट्टी डकार, बदहजमी, अपचन अपचन जैसी कंडीशन के लिए इस टेबलेट का इस्तेमाल किया जाता है।
इसके अलावा पेप्टिक अल्सर को रोकने के लिए भी डॉक्टर दर्द निवारक दवाओं एन एस ए I D के साथ भी pantop 40 Tablet को लिखते हैं। तो बात कर लेते हैं दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। साइड इफ़ेक्ट की यानी दुष्प्रभाव की अगर बात करता हूँ तो इसमें सर दर्द होना, सिर चकराना, पेट में दर्द होना, उल्टी होना, जी मचलाना, इस तरह की कंडीशन हो सकती है। तो बात कर लेते हैं इसके डोज़ के बारे में। तो नॉर्मल तो इसकी डोज़ जो है आप जब आपको ये कंडीशन होती है तब भी ले सकते हैं, नहीं तो इसकी जो नॉर्मल एडल्ट व्यक्ति में जो डोज होती है वो एक टेबलेट सुबह एक टेबलेट शाम इसकी नॉर्मल डोज हो सकती है। बाकी जो है आपको अपने डॉक्टर से जो है एक बार सलाह लेकर ही आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। स्तनपान कराने वाली महिलाओं को pantop 40 Tablet के सेवन से बचना चाहिए। इसके अलावा शराब के सेवन के साथ pantop 40 Tablet का इस्तेमाल करना सुरक्षित नहीं है। और लीवर या किडनी की बीमारी में अगर इस दवा का उपयोग किसी भी जिगर या गुर्दे की बीमारी के रोगियों में तो सावधानी के साथ इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। तो ये था दोस्तों हमारा वीडियो Panvue 40 Tablet के बारे में। और ये जो टेबलेट है दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया, ये डॉक्टर मोरपेन इसको बनाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस ब्रांड है। और एक सौ छब्बीस रुपये में आपको जो है दस टेबलेट जो है मार्केट के अंदर मिल जाती है। तो ये था वीडियो दोस्तों हमारा Panvue 40 Tablet के बारे में। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।